दोस्तो इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कुछी समय के लिए फायदमन होता है पर इसके बाद तवचा पर ना जाने कितने प्रकार के समस्याइं उत्पन होने लगती हैं। यदि आप अपनी तवचा को हर तरह के समस्याओं से बचाना चाहते हैं और एक प्रकरतिक चमक पाना चाहते हैं तो आपको घर पर जमा कीगे मलाई के गुणों को अपनाना चाहिए। नेचरल मॉस्चराइजर है जो ना सिर्फ रंगत निखारता है बलकि कई तवचा समद्धी समस्याओं को दूर करता है। तो आप सोच क्या रही हैं दमक्ती और गोरी रंगत पाने के लिए आप भी आज से इसका इस्तेमाल करें। चलिए बात करते हैं इसके क्या क्या फायदे हैं। पीस्ट तयार करें फिर इससे तवचा पर लगाएं और 10-15 मिनट के लिए लगाकर छूड़ दें। फिर चेहरे को धोलें। रोजाना ऐसा करने से आपके चेहरे की चमक बरकरार रहेगी। दाग धब्बों को दूर करें। चेहरे के काले दाग धब्बों को दूर करने के लिए ज़्यादा तर लोग फैरनेस क्रीम कर इस्तेमाल करते हैं जिससे कोई भी फायदा नहीं होता। इस समस्या को दूर करने का सबसे अच्छा उपचार मलाई को माना गया है मलाई और नीमू के रस को मिला कर इसका पीस्ट बना कर लगाएं फिर चेहरे को हलके गर्म पानी से धोलें इससे आपको कुशी दिनों में अंतर नजर आने लगेगा स्किन जमा रहेगी चेहरे पर मलाई लगाने से ये तवचा की मृत को शिकाएं हटा कर नई को शिकाओं को जन्म देने का काररे करती है इसके अलावा तवचा में कूलोजन की उतपादन की मात्रा को बढ़ाने में मदद करती है जिससे तवचा सुंदर, चमकदार और जवाँ पानी रहती है जुर्यों और जहाईों को दूर करे यदि आपके चेहरे पर समय से पहले जुर्यां पढ़ गई है तो इस समस्या को दूर करने के लिए आप रात को मलाई में आटा मिलाकर चेहरे पर लगाएं 15 मिनट बाद आटे को रगड़ते वे साफ कर लें इसके बाद चेहरे को साधे पानी से धोलें इससे चेहरे की जुर्यां और जहाईयां जल्द दूर हो जाएंगी मुहासों की समस्या मुहासू से निजात पानी के लिए मलाई और शेहद का पीस्ट सबसे बेस्ट तरीका वाना गया है मलाई और शेहद से बना लेप चेहरे पर लगा कर 15 मिनट के लिए छोड़ दें इसके बाद गर्म पानी से चेहरे को साफ कर लें इसका उप्योग लगातार करते रहने से आपके चेहरे के मुहासे कुछी दिनों में गायब होने लगेंगे वाकरी दोस्तों मलाई बहुत गुनकारी है और इसके लावों के बारे में हमने आपको इस वीडियो में विस्तार से जानकारी भी दी है हम ये उमीद करते हैं कि आप दूसरे लोगों को भी इसके फायदों के बारे में बताएंगे इसलिए इस वीडियो को शेर करें और हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब करें ताकि हम ऐसे वीडियो आप तक लगातार भीचते रहें धन्यवाद